Dear students, welcome to GetSmashers, आज की इस फीडियो में explain करने जा रहा हूँ, map and filter function in python, बड़ा important concept है और छोट-छोटे points है यह जो आपके competitive exams और specially interviews में बहुत ज़्यादा पूचे जाते हैं, तो मैं आपको with example, with execution सारी कहानी बताता हूँ कि map function क्या होता है, कैसे work करता है, filter क्या होता है, कैसे work करता map का basically fund है गए, google map वाला map मतले न, यह actual में क्या है, कि आपने collection of elements दिये, मतलब वो list हो सकती है, set हो सकता है, कुछ भी, अब उसके उपर अगर आप कोई operation करवाना चाहते हो, हर एक element के उपर एक-एक करके, मतलब आपने let's say list of marks आपने दिये, और आप चाहते हो कि हर एक element पे ज students के marks हैं, और यहां पर मैंने एक function create की है, कि भाया, अगर मुझे grade find out करने है, कि अगर let's suppose marks 90 से जादा है, तो A grade होगी, अगर let's say 80 से 90 के बीच में तो B होगी, अगर 70 से 80 के बीच में तो C होगी, 60 से 70 के बीच में तो D होगी, otherwise F मतलब fail हो गया, वैसी ऐसा होता तो नहीं है, यह 60 marks में तो हम लोग तो इतने कुछ हो जाते हैं, 60-70 पी, बट अब ठीक है, चलो example के तौर पर आप ले सकते हो कि इससे कम में fail, अब यहां पे जो grade में हमने क्या दिया, एक map, यह दियान से देखना, जो map function में ने दिया, map function में हम लोग जो है, वो दो arguments पास करते हैं by default, प वो काम हम करना चाते हैं, वो हम एक function के through करेंगे, यह बड़ी important बात है, कि map खुद भी एक function है, लेकिन उसके अंदर हम लोग एक function दे रहे हैं, उस function के अंदर हमने दे दिया, कि भया यह चीज़ करो, और किसके उपर करो, वो marks, आप कह सकते हो, एक तरह ऐसे iterator हमने यहां प करता है, एक एक करके element पे जाता है, अब देखो, उसके बाद मैंने इस सारे result को मैं grades में store करता हूँ, क्योंकि अपने हाप में तो by default का एक object है, अगर आप खाली सको print कर रहा होगे, तो object होगा, कुछ भी print नहीं होगा, तो यहां पे मैंने grades के अंदर output डाल दी, और grades को मैं क के case में, जैसी मैंने यहां पे next किया, तो यह क्या करेगा, output में मिरको एक answer दिया, क्या दिया, ध्यान से देखो, output में क्या दिया, C, क्यों, क्योंकि जो 77 है, वो किस category में लाई करता है, C वाली category में लाई करता है, 77 आपका, इसके अंदर आता है, 70 और 80 के बीच में तो C, output त करता है, एक element पर work करेगा, फिर दूसरे पर जाएगा, अगर मुझे दूसरा element चेक करना है, कि यह 97 किस category में आता है, तो यह तो मैं क्या करूं, इसको एक बार और print कर दो, तो मैं जैसी एक बार और print करता हूं, और execute करता हूं, तो इसने दे दिया, अब यह दूसरे की grade क्या है, 97 के हिसाब से A, बट यहाँ पर थोड़ा सा, यह concept में क्यों बता रहा हूं, अगर मैं direct output लिख दूँगा, तो आपको clarity नहीं होगी, कि actual में मैं समझाना क्या चा रहा हूं, तो इसलिए याद रखना, by default यह generator है, iterator की तरह work कर रहा है, एक-एक element पर जाके, तो इसने पहल है, memory efficient है, तो अगर मुझे एक बार में कराना है, तो कोई बात नहीं है, आप एक बार में भी करा सकते हो, आपको simply क्या करना है, list, यहाँ पे next की जगह पे आप क्या pass कर दो, list pass कर दो, ताकि वो सारी list generate करके, output मेरे को दे दे, तो सारी list generate करके, 77 के corresponding यह आगी, इसके corresponding यह, त तो सारी list आपको generate करेगा, तो आप simply यहाँ पे list कर दो, next की बजाए, अगर आप यहाँ पे नहीं करना चाहते, तो आप यहाँ पे मत करो, एक और method भी है, आप यहाँ पे सीधा map के आगे लगा दो, यहाँ पे आप map के आगे जो है, वो list लगा दो, एक ही बात है, तब भी यह properly work कर देगा, ठीक है, तो यह भी चीज़ आप कर सकते हो, तो दोनों funda जो है, वो same है, यह चीज़े पता होनी चाहिए, वैसे तो यह execute जब आप करते हो, तब आपको और ज्यादा clarity होती है, लेकिन फिर भी, मैं आपको जितने point छोट-छोटे बताना चाहते हूं, वो मै चाहन है, तो मैंने चाहे वाल चन्नी में डाला, और नीचे मेरी चाहे आगी, उपर कह रहा गया, वो पत्ती वगएरा, और वो सारा जो भी अगर इलाईजी लुई जी आपने डाली है, वो उपर रह जाती है, वो एक condition है, क्या condition दी, कि चाहे की जो चन्नी है, उसकी जो जा करते हैं, तो वेर क्या है, एक condition होती है, वही चीज़ हम यहाँ पर filter के थ्रू कर रहे है, तो मैंने marks दिये, यहाँ पर मैंने क्या दे दिया, कि अगर marks 60 से कम है, तो वो क्या करेगा, output में आ जाएगा, कि भया, यह fail है, तो इस तरीके से अगर आप कुछ भी करना चाहते हो, तो apply कर सकते हो, लेकिन filter क्या है, map जो है, वो हरे एक value पे जा जा के apply होता है, लेकिन filter क्या है, एक तरह से filter out करता है चीज़े, और यह true और false के case में return करता है, जैसे मैं example के तौर पर आपको बताता हूं, marks मैंने यह वाले pass कर दिये, यहाँ पर मैंने एक function create किया, def, failing score, return, score less than 60, अगर score मेरा less than 60 है, तो एक तरह से वो failing category में आता है, तो मैंने result filter कर दिया, failing comma marks, failing comma marks अगर मैं यहाँ पर करता हूं, तो एक तरह से क्या हो गया, कि जहाँ पे भी score आपका क्या है, 60 से कम है, मतलब वो एक तरह से failing score है, तो यह condition लगा दी, 60 से कम वाले जितने ही है, तो यहा कि 77 less than 60 है, नहीं है, तो क्या return करेगा, false, मतलब इसको output में मत डालो, फिर 97 less than 60, no, false, 64 less than false, 35 less than true, true आते ही मतलब 35, यह return करेगा true, और true जिसके लिए return करता है, उसको आप final result के अंदर डाल दो, जिसके लिए true return करेगा, final result में डाल दो, तो यह basic सा fund है कि भईया, यह आपका एक तरह से filter out करता है चीजे, और यह भी काम map की तरह ही है, कि एक एक value पे जा जाके करता है, अगर आप list नहीं लिखोगे यहाँ पे, list नहीं लिखोगे, तो आपको फिर next next करके output लेनी पड़ेगी, लेकिन list लिख दोगे, तो एक बार में output आपकी सारी आ जाएगी, तो इनके basic nature में फरक है, map हरेक element पे जा जाके, जो भी condition, जो भी आप apply करना चाहते हो, method वो हरेक पे जाके apply करेगा, लेकिन यह क्या है, यह true और false के इसाफ से, जिन पे apply किया है, अगर वो true return कर रहा है, तो output में दिखाएगा, अगर false return कर रहा है, तो output में नहीं दिखाएगा, that is map and filter, thank you करेंने फे कर वो यह लाके ।